पर दोस्तों मीत सीरियल के आने वाला एपिसोड काफी दिल्चस देखने को मिलेगा जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से आखिरकार बर्फी देवी की बेटी सभी की आँखों में धूल जोग कर और एक बार फिट से जाती हुई नजराने वाली है वो भी किस के प आप किया है कि वो दूद बखेट दिया और बखेटने के बाद में उसने मेशिज है क्यों कि उसने पहले से ही सब कुछ जाज परक्के कर रखा था क्योंकि इस समय लैला का जो किरदार है वह उस पर बहुत ज़्याद अभारी पढ़ रहा है लेकिन दोस्तों इस समय लैला जो गई है लैला बनकर लेकिन अब उसने पूरी मन में सोच लिया है कि मीत हुड़ा को किसी भी सूरत में मीत अलग कर करना है और अलग करने के लिए अब वो किसी भी हद तक जा सकती है आप लोगों को पता देना चाहता हूं कि कहानी में वाके में एक जवर जस टूष जवर जस उसाल देखने को मिल रहा है जहां पर आप लोग देख रहे हैं कि मीत हुड़ा और मीत अलावत दोना एक दूसर टो लैला का मानना यह है कि अगर मीत रुड़ा एक बार मेरे रास्ते से हटी तो मीत अलावत शीक है लेकिन वह यह चीज भूल चुकी है कि मीत हुड़ा के लिए मीत अलावत मौत से भी ठक रा जाएंगे क्योंकि वाकर में एक दूसरे बहुत ज़दा प्यार करते हैं मीत हलावत और मीत हुड़ा महीं पे ही दोस्तों अब बर्फी देवी को पता चल जाएगा कि यहां से लैला जा चुकी है लेकिन आखरकार लैला कहां गई है वो उसके पीछे जाने की कोसिस करने वाली है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जल्दी ही लैला क्या परदा भी परदा फास होने जा रहा है सभी अलावत परिवार के सामने आप लोगों के सामने मैं रोहितना अगर हाथ जोड़कर अनुरूत करना चाहूंगा चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें एंड कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बते हैं आपको